नमस्कार दोस्तों, satyadhi sharma classes के यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का सबका बहुत बहुत स्वागत है। Patwari का पेपर, Patwari की एग्ज़ाम जब आई थी उससे पहले स्टूडेंट में बड़ा उत्साह था। Patwari के एग्ज़ाम में स्टूडेंट ने देखा कि सिलेबस चेंज हो गया और आठ सब्जेक्ट के साथ जो है परीक्षा ली जाएगी। मैनेजमेंट, इंग्लिश जैसे सब्जेक्ट जुड़ गए, लेकिन स्टूडेंट जो है फिर भी हार नहीं माने और पुरजोर कोशिश की सारे स्टूडेंट ने कि वो Patwari में सिलेक्शन के लिए अपनी तैयारी को जारी रखें और तैयारी करके सिलेक्शन तक पहुंचें। मतलब दो महीने में, ढाई महीने में या उससे भी कम समय में आठ आठ सब्जेक्ट पे पकड़ बनाना ये बहुत मुश्किल काम था स्टूडेंट के लिए। ये काम स्टूडेंट ने किया। एग्जामिनेशन सेंटर में जब एग्जाम देने गए तो क्वेश्चन भी ऊट पटांग पूछे गए, क्वेश्चन टफ आए। मैं खुद रिव्यू के लिए एग्जामिनेशन सेंटर पर गया था। बहुत निराशा का माहौल जो है वो बहुत निराशा का माहौल जो है स्टूडेंट के बीच में था नंबर को लेके कि नंबर बहुत कम आ रहे हैं Patwari में। लेकिन फिर भी हम सब लोग ये मान के चल रहे थे कि अगर नंबर सभी स्टूडेंट के कम आ रहे हैं तो कट ऑफ भी जाहिर सी बात है कम जाएगा, क्योंकि सभी के कम नंबर आएंगे तो कट ऑफ कम जाएगा ना। रिजल्ट आया, कई सारे स्टूडेंट जो हैं सिलेक्ट भी हुए। ऐसा नहीं कि स्टूडेंट सिलेक्ट नहीं हुए, कई सारे स्टूडेंट सिलेक्ट हुए, लेकिन टॉपर जो है कहीं नजर नहीं आ रहे थे। अलग-अलग जिले में तो फर्स्ट रैंक स्टूडेंट की दिख रही थी, लेकिन ऑल ओवर जो है पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा नंबर किसके आए ये पता नहीं चल रहा था। और ये एक विषय जो है सबके मन में था। लेकिन अब जो चीजें सुनने में आ रही हैं, जो स्पष्ट हो रहा है कि किसी स्टूडेंट के एक सौ तिरासी नंबर, किसी स्टूडेंट के एक सौ अस्सी नंबर, ये इतने कठिन पेपर में कैसे संभव है? ये बात तो किसी के भी गले नहीं उतर रही है। मतलब कहीं ना कहीं नजर आ रहा है कि कुछ तो गड़बड़ हुई है। कई सारी बातें आपको इस समय सुनने को मिल रही हैं। इन सब के बीच अगर जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं, छोटे बड़े सभी, जो कि हमेशा स्टूडेंट के हित की बात करते हैं, उनको आगे आना बहुत ज़रूरी है। मतलब सरकार से ये मांग करना बहुत ज़रूरी है कि अगर इस भर्ती में कहीं गड़बड़ हुई है जो वास्तव में नज़र आ रही है, तो उसके लिए जांच पड़ताल करें, निष्पक्ष जांच की जानी चाहिए। वो किसी भी स्तर पे हो, छोटे स्तर पे, बड़े स्तर पे, निष्पक्ष होना चाहिए। और जो भी Patwari के लिए या ग्रुप टू सब ग्रुप फोर में जो योग्य अभ्यर्थी हैं, उनको जिस पद के लिए वो वास्तव में योग्य थे, जो बाहर हो गए, उनको लिए जाना चाहिए। कई सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, मतलब पढ़ाई करते हुए हुआ है, तो ये तो नहीं कहा जाएगा इस समय कि पूरी भर्ती कैंसिल की जाए, पूरी प्रक्रिया कैंसिल की जाए, लेकिन जो योग्य हैं उनको पदों पर बैठाया जाए। जो अयोग्य हैं या किसी कारण से वो सिलेक्ट हुए हैं, वो कारण कुछ भी हो सकता है, तो उन्हें जो है नौकरी करने का वास्तव में अधिकार नहीं है। सरकार भी इस बात को समझे कि योग्य लोगों की प्रशासन में ज़रूरत है, ना कि अयोग्यों की। तो इसके लिए जो परीक्षा माध्यम है वो वास्तव में जो परीक्षा ही माध्यम होना चाहिए। उस बीच में अगर इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, इतने इतने नंबर हो रहे हैं जो गले ही नहीं उतर रहे, 180 नंबर, तिरासी नंबर, ये कैसे संभव है? ये थोड़ा सा मतलब कोई भी छोटा बच्चा भी बोल देगा कि इतने नंबर नहीं आ सकते। पेपर आप लोगों ने भी दिया होगा, रिव्यू हम लोगों ने भी लिए हैं, कोई नहीं मिला सेंटर पर जो बोल दे कि मेरे 170, 175, इंदौर में सभी सेंटर पर जाकर हमने देखा, लेकिन इतने नंबर अगर किसी के आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ गलत जरूर है। तो इस बात की जांच होनी चाहिए संस्थान की तरफ से। मैं सरकार से इस बात की मांग करता हूं। इसके अलावा मैं सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट जो इंदौर के हैं, बाहर के हैं, उनको मैं चाहता हूं कि वो एकजुट हों और वो इस बात के लिए वीडियो बनाएं। बोलना चाहिए, क्यों नहीं बोल रहे हैं? मतलब स्टूडेंट हित सर्वोपरि होना चाहिए, विद्यार्थी का हित सर्वोपरि होना चाहिए। और वास्तव में कोई भी संस्थान है बिना विद्यार्थी के सरवाइव नहीं कर सकता। आप महंगे महंगे एडवर्टाइजमेंट करके, आप स्टूडेंट को अलग-अलग तरह का प्रलोभन देके स्टूडेंट से मोटी-मोटी फीस ले सकते हो, लेकिन अगर इसी तरह से चलता रहा तो एक दिन ऐसा आएगा कंपटीशन एग्जाम से स्टूडेंट का जो मन है, जो विश्वास है, वो हट जाएगा, तब कुछ भी नहीं रह जाएगा। इस बात को समझना चाहिए। और मतलब बहुत मतलब बात जो है वो कहनी पड़ती है कि स्टूडेंट के लिए, विद्यार्थी के लिए एक परीक्षा बहुत बड़ा सपना होता है। उसके माँ बाप के लिए, उसके लिए एक परीक्षा पास कर लेना जीवन में सब कुछ हासिल कर लेना जैसा होता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कंपटीशन सबको पता है बहुत हाई है, इसके बावजूद जो है स्टूडेंट लगे हुए हैं दो साल से, चार साल से, छः साल से। लेकिन जब उन लोगों को इस तरह के घोटाले की बात सुनने को मिलती है ना, तो उनके मन से कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रति विश्वास उठ जाता है। इसलिए मैं चाहूँगा कि सभी लोग, सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट जो है इस बात को लेकर आवाज़ उठाएं, वीडियो बनाएं, सरकार तक बात पहुंचाएं और इस पूरी प्रक्रिया की निष्पक्ष जांच जरूरी है, क्योंकि स्टूडेंट जो देश का युवा है वो यदि बिखर गया और उसका कॉन्फिडेंस यदि लूज हो गया, समाप्त हो गया, तो फिर किस तरह से आगे की चीज़ें चल पाएंगे। मतलब ये केवल कंपटीशन एग्जाम नहीं है, ये एक स्टूडेंट का विश्वास है, एक सपना है और इसमें स्टूडेंट ये मान के चलता है कि उसने अगर जीत हासिल कर ली तो जीवन का सब कुछ उसने प्राप्त कर लिया। तो मैं फिर एक बार ये कहूँगा, सभी छोटे बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट जो विद्यार्थियों को शिक्षा देने में लगे हुए हैं वो विद्यार्थियों के हित की इस आवाज़ को भी उठाएं, क्योंकि एग्ज़ाम छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे कोई तैयारी जो है Patwari की करवाता हो या ना करवाता हो, भले वो पीएससी की तैयारी करवाता हो या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करवाता हो, लेकिन स्टूडेंट स्टूडेंट होता है, उसके हित की बात होनी चाहिए। सभी विद्यार्थी से मैं यही अनुरोध करूंगा कि आप लोग निराश ना हो, हताश ना हो, क्योंकि सत्य की हमेशा जीत होती है और न्याय देर सवेरी सही मिलता जरूर है। तो संस्थान की तरफ से आप लोगों को सभी को यही संदेश है कि आप निराशा अपने जीवन में कतई ना लाएं, सकारात्मक रहें और सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट से आग्रह करते हैं कि वो सरकार तक इस बात को पहुंचाएं कि विद्यार्थियों के साथ न्याय होना चाहिए और इस मामले की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जय हिंद, भारत माता की जय।